नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं इस वीडियो में। दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में निफ्टी और बैंक निफ्टी का इन डेप्थ एनालाइज किया है। साथ में दोस्तों मैंने आपके लिए यहाँ पर निफ्टी के लेवल आपके सामने यहाँ पर मार्क करने वाला हूँ कि आप किस तरीके से प्लान कर सकते हो निफ्टी में। कि दोस्तों कल उसका एक्सपायरी है, जैकपॉट लेवल कौन सा बनेगा, जीरो हीरो लेवल कौन सा बनेगा, कहाँ पर आपको ट्रेड करना है और कहाँ पर आपको नहीं करना है, मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। साथ में दोस्तों मैं आपको यहाँ पर कुछ न्यूज़ पॉइंट बताने वाला हूँ कि मार्केट में क्या न्यूज़ आने वाली है और ये मार्केट में यहाँ पर क्या न्यूज़ आ चुकी है, हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। दोस्तों वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। मैंने कुछ लेवल आज आपको शेयर किए थे बैंक निफ्टी के, जहां पर दोस्तों बैंक निफ्टी ने प्रॉपर रिस्पेक्ट किया उन लेवल का। एक हमारा लेवल था 53,035, इसका ब्रेकआउट हुआ, प्रॉपर रिटेस्ट हुआ, हमको यहाँ पर बैंक निफ्टी में एक स्कैल्प देखने को मिला अपसाइड में। देखा जाए तो यहाँ पर निफ्टी बहुत ज़्यादा वोलेटाइल हो चुका था, एक तरीके से एक रेंज के अंदर आ चुका था। फिर भी दोस्तों मैंने क्या किया था कि आपको एक टेलीग्राम पर मैंने अपना व्यू शेयर किया था कि अस बाई देखो just ways as my view and analysis bank Nifty 53,500 का पुट ऑप्शन चार्ट जो है उसका सपोर्ट लेवल पे 5 मिनट सस्टेन कर रहा है, तो ये राइज हो सकता है, बढ़ सकता है। दोस्तों वो जो प्राइस था इस टाइम पे चल रहा था 360 रुपये का, उसने हाई बनाया था एक तरीके से 440 रुपये के आसपास। तो काफ़ी लोगों ने यहाँ पर एक तरीके से स्कैल्प किया होगा तो उनका प्रॉफिट होगा। मैंने यहाँ पर अपना व्यू शेयर किया था। दोस्तों कहना चाहता हूँ कि अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। यहाँ पर मैं एक तरीके से कोई दोस्तों पहले ही बोल दूँ, as a we are not SEBI registered, but यहाँ पर जो कुछ लेवल मैं अपने व्यू शेयर करता हूँ, जैसे मैंने कल आपको शेयर करे थे निफ्टी का, मैंने आपको एक सेटअप शेयर किया था इस तरीके से कि निफ्टी नीचे आ सकता है, निफ्टी आया भी था नीचे। तो कहीं ना कहीं आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। चलिए जी जानते हैं यहाँ पर क्या न्यूज़ आने वाली है। गाइस अगर अपन न्यूज़ की बात करते हैं दोस्तों, न्यूज़ ये एक तरीके से एचडीएफसी की, एचडीएफसी का वेटेज बढ़ सकता है अगस्त के महीने में। एमएससीआई यहाँ पर इसका वेटेज बढ़ा सकता है, इसके ऊपर चर्चा होने वाली है अगस्त में। और अपने को यहाँ पर देखा जाए तो 13 अगस्त तक अपने को यहाँ पर फाइनल न्यूज़ आ सकती है कि भाई एचडीएफसी का वेटेज बढ़ सकता है। अगर दोस्तों एचडीएफसी का वेटेज बढ़ता है दोस्तों कहीं ना कहीं एचडीएफसी का शेयर प्राइस काफ़ी अच्छे तरीके से भाग सकता है, क्योंकि अगर अपन यहाँ पर एचडीएफसी को चेक करें 4 सालों के अंदर उसने जो रिटर्न दिया है ओनली 42% का रिटर्न दिया है। और अगर मैं आपको यहाँ पर एचडीएफसी का शेयर प्राइस दिखाता हूँ, जैसे कि अपन आ जाते हैं और अगर अपन एचडीएफसी बैंक का यहाँ पर शेयर प्राइस चेक करते हैं, देखिएगा मैं आता हूँ डेली टाइम फ्रेम पे, तो क्या हो रहा है, ये इसी रेंज के अंदर खड़ा हुआ है। पर अगर अपन दोस्तों यहाँ पर चेक करें कि जब भी प्राइस एचडीएफसी का इस ट्रेन लाइन के पास में आता है और अपने को बड़ी गिरावट एचडीएफसी में देखने को मिलती है, तो यहाँ पर जैसे प्राइस आया और यहीं पर अपने को न्यूज़ देखने को मिली कि भैया एचडीएफसी का वेटेज बढ़ सकता है। अब दोस्तों ये न्यूज़ है, अभी फाइनल नहीं हुआ है भाई वेटेज बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, बट ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है एमएससीआई की तरफ से कि भाई इसका वेटेज बढ़ने वाला है। दोस्तों एक और न्यूज़ क्या है, वो है अपना फेड का। मैंने आपको क्या बोला था कि भाई फेड का भी कुछ मीटिंग्स होने वाला है और कहीं ना कहीं दोस्तों उसके ऊपर बात की जाएगी, चर्चा की जाएगी। तो फेड का एक तरीके से ये आउटकम आया है कि जो इन्फ्लेशन डेटा है जो यहाँ पर दोस्तों महंगाई हो धीरे धीरे यहाँ पर कम हो रही है, ऐसा पॉवेल जी यहाँ पर कहा है। पॉवेल जी ने यहाँ पर ऐसा कहा है कि जो इन्फ्लेशन है वो एक तरीके से यहाँ पर क्या होने वाला है, कम हो रहा है। देखा जाए जो उनको वो यहाँ पर जो कोशिश कर रहे हैं वो उनको यहाँ पर प्रॉपर, मैं आपको दिखाता हूँ, वेट देखो फेड आप चेक कर सकते हो कि इन्फ्लेशन डेटा जो उनका टारगेट है यहाँ पर टू परसेंट वो टारगेट होने वाला है, उसके ऊपर काम कर रहे हैं लगातार। बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं हम जो यहाँ पर मेहनत कर रहे हैं वो हमको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर महंगाई धीरे थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे कम होती जा रही है, एक तरीके से यहाँ पर पॉवेल जी ने बोला। तो उससे क्या हुआ कि उससे जो यूएस मार्केट दोस्तों पूरा का पूरा बुलिश हो गया, पूरा वर्ल्ड बुलिश हो गया। देखो Nifty, bank Nifty, GIFT Nifty अगर देखा जाए तो पॉजिटिव इस टाइम पे, डीएक्स देखे पॉजिटिव है। यहाँ पर अगर मैं वर्ल्ड मार्केट देखता हूँ तो पूरा का पूरा ये पॉजिटिव हो गया, पूरा हरा भरा मार्केट यहाँ पर हो गया। वहीं पर अगर अपन डाउ जोन्स फ्यूचर को देखें तो 28 पॉइंट पॉजिटिव है। दोस्तों कहीं ना कहीं मार्केट ने इसको अच्छा खासा लिया, अपने को मार्केट यहाँ पर ऊपर जाता हुआ भी देखने को मिला। तो अब बात करते दोस्तों कि अपने कल क्या लेवल देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो एच डी एफ सी बैंक इस लेवल पर आ चुका है। अगर एच डी एफ सी दोस्तों अट्ठारह सौ का ब्रेकआउट करता है दोस्तों, बैंक निफ्टी और काफ़ी अच्छी तरीके से ऊपर जाता हुआ अपने को देखने को मिल सकता है। चलिए जी जानते हैं कौन से लेवल यहाँ पर दोस्तों कहना चाहता हूँ मैं आपको। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। वीडियो का लाइक का टारगेट रहने वाला है पाँच सौ, आज मैं कम लाइक का टारगेट रखने वाला हूँ। एंड दोस्तों कहना चाहता हूँ कि अगर आपने सपोर्ट नहीं किया आपके भाई को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों हमारा यहाँ पर टारगेट है अस्सी हज़ार का, सेवेंटी एट थाउजेंड कंप्लीट होने वाले हैं, तो सपोर्ट जरूर कीजिएगा। चलिए जी बात करते हैं अपन किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। दोस्तों ये हमारा बैंक निफ्टी का चार्ट है, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा समझो ये बैंक निफ्टी ने क्या करा। बैंक निफ्टी हुआ गैप अप, अच्छा खासा वॉल्यूम्स आया, बैंक निफ्टी इस लेवल ब्रेकआउट हुआ, रीटेस्ट हुआ, प्राइस ऊपर गया और यहीं पर इस जोन के अंदर ये साइडवेज हो गया। यहीं पर ही क्या हो गया, वोलेटाइल हो गया, पूरा का पूरा यहाँ पर ये अपने को वोलेटाइल होता हुआ देखने को मिला। मतलब पूरा का पूरा यहाँ पर जो बन चुका है एक जोन बन चुका है, ठीक है जी। हम लेवल को इस तरीके से मार्क कर लेते हैं, मैंने एक लेवल यहाँ पर ये मार्क कर लिया। अब देखो दोस्तों अगर मार्केट थोड़ा सेटअप को समझना मे भी आपके लिए काम आ सकता है। Fifty three thousand two hundred fifty five ये हमारा बैंक निफ्टी का रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है जी। अगर मार्केट इस पॉइंट के ऊपर गैप अप भी होता है तो ये हमारा क्या बन जाएगा, सपोर्ट लेवल बन जाएगा बैंक निफ्टी का, अगर मार्केट इसके ऊपर ओपन होता है। तो आपको ध्यान देना है कि आपको यहाँ पर एक तरीके से बाय ऑन डिप का एक फॉर्मूला यूज़ करना है, क्योंकि डेटा पॉजिटिव हो चुका है, पुट राइटर यहाँ पर पॉजिटिव हो चुके हैं और हो सकता है मार्केट आपको यहाँ पर कल वापस गैप अप देखने को मिल सकता है। तो क्या करना आपको यहाँ पर बाय ऑन डिप का फॉर्मूला यूज़ करना। तो मतलब मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ, अगर मार्केट क्या होता है कि इस लेवल के ऊपर गैप अप होता है, ठीक है जी, अगर मार्केट इस लेवल पर आएगा तो हाई चांस तो यहाँ प्राइस सपोर्ट लेगा और अपने को यहाँ पर प्राइस इस तरीके से थोड़ा ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो आप इस लेवल पे एक स्कैल्पिंग का व्यू रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान देना कि अगर मार्केट क्या होता है कि यहाँ पर ओपन हुआ और इस पॉइंट को थोड़ा ऊपर गया स्कैल्पिंग, और मार्केट फिर क्या करता है, इस लेवल को नीचे ब्रेक करता है, लाइक 53,250। जस्ट वेट, थोड़ा लैंग्वेज सुधार लेता हूँ इस, फिर आप कमेंट करोगे। मान के चलो प्राइस एक गैप अप हुआ, यहाँ पर सपोर्ट लिया, स्कैल्पिंग देखने को मिला 100 पॉइंट से लेके 200 पॉइंट, और मार्केट फिर क्या करता है कि इसी सपोर्ट को ब्रेक करता है, लाइक 53,250 को ये वापस क्या करता है, नीचे ब्रेक करता है। टारगेट होने वाला है 52,970। अगर मार्केट गैप अप होके सपोर्ट पे आया, आपने स्कैल्पिंग किया, फिर क्या होता है, अगर इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा 53,250 को, अपना टारगेट होने वाला है 52,970, ठीक है। ये अपना हो गया सेकंड नंबर का सेटअप। अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपनिंग करेगा, मैं बोलूँगा इस आपको कुछ भी नहीं करना, बैठना है आराम से, आपको वेट करना है कब इस रेंज का ब्रेकआउट। तो मैंने क्या बोला, अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपनिंग करता है तो अपना ये पॉइंट बन जाएगा 53,255, ठीक है जी। अगर इसके ऊपर मार्केट जाएगा इस रेंज के अंदर ओपन होने के बाद, तो फिर अपना टारगेट रहने वाला है 53,500। क्यों? क्योंकि काफ़ी देर यहाँ पर कंसोलिडेट करेगा, फिर अब मार्केट इस तरीके से अपने को ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको ध्यान देना है कि अगर यहाँ पर क्या होता है कि 52,970 का अगर ये लेवल नीचे ब्रेक होता है बैंक निफ्टी का, दोस्तों कहीं ना कहीं अपने को यहाँ पर जो है एक तरीके से बैंक निफ्टी नीचे आता हुआ देखने को मिल सकता है। 52,700 पर अपना बैंक निफ्टी नीचे आ सकता है अगर 52,970 का लेवल एक तरीके से ये ब्रेक होता है, टारगेट बनने वाला है 52,700, ठीक है। आई होप को समझ में आएगा मैंने क्या सेटअप बताया। तो वो सेटअप इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मार्केट ऐसी कंडीशन पे खड़ा हुआ है कि जहाँ पर अपने को दिख रहा है भाई यहाँ पर ओपन होगा तो सपोर्ट बनेगा, ये आपको बताना जरूरी है। मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होगा तो साइडवेज होगा, इसका ब्रेकआउट करेगा तो ऊपर के लेवल अपने को देखने को मिलेंगे। 52,970 को ब्रेक करेगा तो अपने को यहाँ पर 52,900 700 के लेवल अपने को नीचे देखने को मिल सकते हैं। ये हमारा सेटअप हो गया है। मैं आपको क्या करूँगा, ये सेटअप एक तरीके से टेलीग्राम पर आपको सुबह सुबह भेज भी दूंगा, तो टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यहीं पर आ जाते हैं कि निफ्टी में क्या सेटअप्स हैं। देखो निफ्टी कल इसका एक्सपायरी है। अगर हम इस तरीके से यहाँ पर जोन मार्क करते हैं, मैंने क्या करा, सिंपल एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर इस तरीके से मैंने अपसाइड में लगाया और सिंपल मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन इस तरीके से लगाने वाला हूँ, ठीक है जी। मैंने यहाँ पर ये लेवल मार्क कर दिया। अब देखो यहाँ पर आप क्लियर कट यहाँ पर हमारा निफ्टी क्या हो रहा है, एक जोन के अंदर चल रहा है जी, ठीक है। मैंने एक लेवल यहाँ पर ही मार्क कर लिया और मैंने एक लेवल यहाँ पर ही मार्क कर लिया, ठीक है जी। ये मैंने यहाँ पर एक लेवल लगा लिया। अब देखो सीधा सा फंडा गाइस, इसमें आपको लेवल याद रखने हैं जो आपके लिए काम आ सकते हैं, ठीक है जी। आप एक लेवल ये रखो गाइस, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल बनेगा मेरे हिसाब से तो, क्योंकि मार्केट एक प्रॉपर सपोर्ट पर देखा जाए ना तो ये भी हमारे लिए एक लेवल बनने वाला है, ये वाला, ठीक है जी। हम एक और लेवल इस तरीके से मार्क कर लेते हैं, ठीक है, और हम एक और लेवल यहाँ और एक और लेवल अपन यहाँ पर मार्क कर लेते हैं, ठीक है। देखो पूरा रेंज के अंदर एक तरीके से देखा जाए, एक तरीके से क्या हो रहा है, higher high higher low higher high higher low, फिर हायर हाई हायर लो, ठीक है। थोड़ा यहाँ पर आपको देखना है कि निफ्टी क्या है, एक रेंज के अंदर है। दोस्तों निफ्टी का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जो है मैं बोलता हूँ गाइस 24,360 है। अब यहाँ पर क्या होगा कि देखो ये ट्रेन लाइन है ना, यहाँ पर ये ट्रेन लाइन है 24,360, 24,370, ये लेवल आपको याद रखना है। ये प्रॉपर रिजेक्शन के एरिया बनेगा और यहाँ से आपको निफ्टी में फॉल होता हुआ देखने को मिल सकता है निफ्टी में, क्योंकि ये एक प्रॉपर ट्रेन लाइन का एरिया है, ठीक है। अगर कल मार्केट क्या होता है इस रेंज के अंदर ओपनिंग करता है, यहाँ पर मैं, मैं बोलूँगा इस आपको यहाँ पर ओनली स्कैल्प करना है 24,000, मैं थोड़ा 24,235 एंड 24,310, ठीक है जी। इस रेंज के अंदर क्या करना आपको ओनली यहाँ पर स्कैल्प करना है, प्रॉपर आपको यहाँ पर ओनली फॉर स्कैल्प करना है। मार्केट अगर इस रेंज के अंदर रहता है तो, अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होने के बाद अगर 24,310 का ब्रेकआउट करता है, मान के चलो कि निफ्टी इस रेंज के अंदर ओपन हुआ और यहाँ पर ही ब्रेकआउट कर रहा है, तो फिर जो अपना टारगेट होने वाला है 24,360 एंड 24,370। क्या बोला, अगर मार्केट इसी रेंज के अंदर ओपन करके इस लेवल का ब्रेकआउट देता है तो, ठीक है जी। और यहाँ पर आपको ध्यान देना कि अगर मार्केट करता है इस लेवल का रेंज के अंदर ओपनिंग होने के बाद मार्केट इसी रेंज के नीचे का ब्रेकडाउन करेगा, लाइक 24,230 को नीचे ब्रेक करेगा, टारगेट होने वाला आपका 24,190। ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है यहाँ पर अपना बैंक निफ्टी का, ठीक है। और आपको ध्यान देना कि मेरा ऐसा मानना है दोस्तों निफ्टी में कि निफ्टी अगर गैप अप करेगा तो निफ्टी आपको नीचे आता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर निफ्टी में ओपनिंग हुई 24,360 एंड 24,370 पर यहाँ पर ओपनिंग होती है तो प्राइस आपको यहाँ पर आता हुआ देखने को मिलेगा, तो आपके लिए यहाँ पर एक सपोर्ट बन जाएगा 24,300 का।
प्राइस यहाँ पर साइडवेज होगा, अगर ये नीचे ब्रेक हुआ 300 तो फिर आपको आराम से चौबीस दो सौ पैंतीस के लेवल यहाँ तक इस तरीके से देखने को मिल सकते हैं निफ्टी में। आई होप गाइस सबको समझ में आया होगा। थोड़ा सेटअप इस बार मैंने क्रिटिकल बताए हैं, बट दोस्तों मार्केट ऐसे लेवल पे खड़ा हुआ है जहाँ पर मुझे बताना पड़ सकता है भाई आपको गैप अप होगा तो क्या करना है, रेंज के अंदर ओपन होगा तो क्या करना है। आपको काफ़ी लोग ऐसा नहीं बताते हैं कि भाई रेंज के अंदर मार्केट ओपन हो तो क्या सेटअप वर्क हो सकता है। काफ़ी लोग लेवल को शेयर करते हैं कि भाई ये लेवल ब्रेकआउट हो गया बाय करो, ये लेवल ब्रेकडाउन हो गया सेल करो। हमारा काम दोस्तों ये है कि मैं अगर वीडियो बना रहा हूँ तो आपको सेटअप बताना चाहिए, भाई सेटअप अगर इस तरीके से काम आते हैं तो आप इस तरीके से जो है प्लानिंग कर सकते हो। दोस्तों ये था अपना निफ्टी बैंक निफ्टी का प्रेडिक्शन वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो ये कहना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं सबसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत और आप सभी को दोस्तों जय श्री राम।